सो गाइज अगर आप लोग भी आज की डेट में चाइनीज फोन ना खरीद के कोई Non chinese phone खरीदने की सोच रहे हो, सो गाइज आज की वीडियो में मैं आप लोगों को samsung का under twenty thousand rupees best value for money phone बताने वाला हूँ, जो कि आप लोग आज की डेट में आसानी से पंद्रह सोलह हजार के प्राइस में खरीद सकते हो। एंड गाइज बिलीव मी, यही फोन samsung के पच्चीस हजार तक के फोन को टक्कर दे रहा है in terms of performance. So guys video के एंड तक देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो यार लाइक कर देना। और यार हम लोग काफी ज्यादा क्लोज है तीन हजार सब्सक्राइबर के, तो फटाफट से यार उसको भी पूरा करवा दो। और अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से एक छोटे से इंट्रो के बाद। सो गाइस इस फोन का नाम है samsung Galaxy M31। अब बहुत से लोग बोलेंगे कि भाई जब आज की डेट में हम लोग को M31s मिल रहा है तो हम लोग भला samsung m31 क्यों बाय करेंगे। और इस बात की यार गारंटी देता हूँ कि अगर आप लोगों ने वीडियो पूरी देख ली ना तो आप लोग भी एट the and यही बोलोगे कि samsung m31 ज़्यादा अच्छा वैल्यू फॉर मनी फोन है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। अब यार यहाँ पर जो सबसे पहला रीजन है वो है इनकी pricing. Guys M thirty one S की जो प्राइसिंग है वो बीस हज़ार रुपये से स्टार्ट होता है, जहाँ पे हम लोग को छह जी बी रैम और one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट देखने को मिल जाता है। वहीं पर बात करूँ अगर m31 की, तो इसकी प्राइसिंग यार सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होती है, जहाँ पे हम लोग को छह जी बी रैम और sixty four G B storage देखने को मिलती है। वहीं पर यार अगर इसके एक बड़े वेरिएंट के बारे में बात करूँ तो वो सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का आता है, ऑलमोस्ट इससे एक हज़ार रुपये ज़्यादा, और जहाँ पे आप लोग को छह जी बी रैम और one twenty eight G B storage देखने को मिल जाती है। सो गाइस यहाँ पर अगर मैं प्राइसिंग को कंपेयर करता हूँ तो आपको साढ़े तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट देखने को मिलता है। प्लस अगर आप लोग यहाँ पे बैंक कार्ड का यूज़ करते हो तो आपको जो डिस्काउंट है वो और भी ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। अब डेफिनेटली गाइस अगर आप लोग के लिए प्राइसिंग मैटर नहीं करती, आप लोग और तीन हज़ार पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा पे कर सकते हो, तो डेफिनेटली गाइस आप लोग को जाना चाहिए एम थर्टी वन एस के साथ, क्योंकि वहाँ पर जो कैमरा मॉड्यूल्स है वो थोड़े बहुत हमें बेटर देखने को मिल जाते हैं when compare to M thirty one. लेकिन यार अब क्यों आप लोगों को samsung m31 को ही परचेज करना चाहिए, क्यों आपको अपने तीन हज़ार पाँच सौ रुपये बचाने चाहिए, ये मैं आपको बताता हूँ। सो गाइस सबसे पहले अगर बात करूँ दोनों ही फोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में, सो गाइस दोनों ही फोन की जो बैक है वो कंप्लीटली प्लास्टिक से बनी है, साथ ही में जो दोनों का फ्रेम है वो भी प्लास्टिक से बना है। वहीं पर गाइस जो दोनों में हम लोग को फ्रंट में ग्लास प्रोटेक्शन देखने को मिलती है वो गोरिल्ला ग्लास थ्री की देखने को मिलती है दोनों ही फोन में। सो गाइस बिल्ड क्वालिटी के मामले में यहाँ पे samsung ने किसी भी तरह का अपग्रेड नहीं किया samsung m31s में। अब गाइस यहाँ पे क्लियरली पता चलता है कि दोनों ही फोन को अगर कंपेयर करें तो यहाँ पर यार जो phone slim and light weight निकल कर आता है वो samsung m31 है। फिर बात करूँ अब डिस्प्ले की, तो दोनों ही फोन में हम लोग को full H D plus super AMOLED display देखने को मिल जाती है, और दोनों ही फोन में जैसे कि मैंने बताया फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। फर्क यहाँ पे ये आता है कि samsung m31 में 6.4 इंच की डिस्प्ले यूज करी है, वहीं पर जो M31s है वहां पर 6.5 इंच की डिस्प्ले यूज करी गई है। सो गाइस दोनों ही फोन की डिस्प्ले यहाँ पे बिल्कुल सिमिलर है, दोनों ही फोन में सेम सुपर एमोलेड पैनल का यूज किया गया है। सो गाइस samsung ने M31s में डिस्प्ले के मामले में भी किसी भी तरह का अपग्रेड नहीं किया। फिर बात करूँ अगर इनके ओएस के बारे में, तो दोनों ही फोन में हम लोग को वन you आई टू पॉइंट ओ देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉइड टेन पे बेस्ड है। अब बात करूँ गाइस अगर इन फोन के चिपसेट के बारे में, तो दोनों ही फोन में खुद का samsung का प्रोसेसर रन हो रहा है, जो कि exynos 9611। अब गाइस ये जो प्रोसेसर है टेन नैनोमीटर वाले आर्किटेक्चर पे बिल्ड है, और अगर मैं इसको स्नैपड्रैगन के टर्म्स में डिफाइन करता हूँ तो ऑलमोस्ट ये स्नैपड्रैगन सात सौ बारह के इक्विवेलेंट निकल कर आता है।
सो गाइस यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है यार, वो भी आप लोगों को दोनों ही फोन में बिल्कुल सेम देखने को मिलेगी। यहाँ पर 19-20 का फर्क भी देखने को नहीं मिलेगा। तो फिर से guys Samsung M thirty one S में यहाँ पर परफॉर्मेंस के मामले में भी किसी भी तरह का अपग्रेड नहीं किया गया। फिर बात करूँ गाइस मेमोरी के बारे में तो दोनों ही फोन में आप लोग माइक्रो एसडी कार्ड का यूज कर सकते हो, मतलब कि आप लोग दो सिम तो लगा ही सकते हो, साथ ही में अलग से आप लोग एक माइक्रो एसडी कार्ड भी लगा पाओगे। और यार जो दोनों ही फोन की इंटरनल स्टोरेज टाइप है वो यूएफएस 2.1 है। So guys internal storage type में भी यहाँ पर samsung ने किसी भी तरह का अपग्रेड नहीं किया samsung m31s में। दोनों ही फोन की गाइस जो रीड एंड राइट स्पीड है वो बिल्कुल सेम देखने को मिलती है। सो गाइस अब बात करते हैं दोनों ही फोन के कैमरा के बारे में। तो यार हम लोग को दोनों ही फोन में क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है बैक साइड में। पहले बात करूँ M31 की, तो हम लोग को यहाँ पे 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है। देन गाइस यहाँ पे जो सेकेंडरी कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है। फिर थर्डली गाइस 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिलता है। एंड लास्टली यहाँ पे 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा भी देखने को मिल जाता है। अब इस फोन में आप लोग 1080p से लेकर 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। अब बात करूँ गाइस अगर samsung m31s के बारे में, सो यहाँ पर भी हम लोग को बैक साइड में क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। और यार यहाँ पर जो प्राइमरी कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का है। फिर हम लोग यहाँ पे 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिल जाता है। फिर हम लोग को 5 मेगापिक्सल का मैक्रो और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा भी देखने को मिल जाता है। अब गाइस इस फोन में भी आप लोग 1080p 4K video record कर पाओगे। अब गाइस यहाँ पर जो मेन फर्क आता है वो इन दोनों के कैमरा में ही आता है। गाइस samsung m31 में samsung का खुद का GWN सेंसर का यूज किया गया है। वहीं पर बात करूँ अगर samsung m31s की, तो यहाँ पर यार सोनी IMX682 सेंसर का यूज किया गया है, जो कि गाइस डेफिनेटली एक फ्लैगशिप सेंसर तो नहीं है, लेकिन तभी यहाँ पे आप लोगों को जो क्वालिटी देखने को मिलती है वो samsung GWN सेंसर के कंपैरिजन में थोड़ी बहुत बेटर निकल कर आती है। गाइस जब अगर बात करूँ दोनों ही फोन की कैमरा क्वालिटी की, तो यार यहाँ पे आप लोगों को बिल्कुल भी फर्क देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही फोन में जो इमेज क्वालिटी है वो काफी ज्यादा सिमिलर देखने को मिलती है। यहाँ पर कोई सिनेरियोज में M31 अच्छा परफॉर्म करता है तो कई सिनेरियोज में M31s भी अच्छा परफॉर्म करता है। सो गाइस कैमरा के मामले में यार दोनों ही फोन काफी ज्यादा इक्विवेलेंट है। यहाँ पर दोनों में 19-20 का फर्क देखने को मिलता है। सो गाइस जब कैमरा के मामले में भी यार दोनों ही फोन ऑलमोस्ट इक्वल परफॉर्म करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि यार तीन हजार पाँच सौ रुपये और देना वर्थ इट है। वहीं पर बात करूँ यार दोनों ही फोन के फ्रंट कैमरा के बारे में, तो दोनों ही फोन में हम लोग को 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। सो गाइस यहाँ पर जो सेल्फी कैमरा है वो भी दोनों में बिल्कुल सेम देखने को मिलता है। यहाँ पर गाइस जो फ्रंट कैमरा की इमेज क्वालिटी है वो भी दोनों में बहुत ज्यादा सिमिलर है। अब अगर बात करूँ यार यहाँ पर दोनों ही फोन के लाउड स्पीकर के बारे में, तो दोनों ही फोन में हम लोग को स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता और दोनों ही फोन में हम लोग को 3.5 mm ऑडियो जैक देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर भी किसी भी तरह का डिफरेंस नहीं आता। फिर बात करूँ गाइस अगर सेंसर के बारे में, तो हम लोग को दोनों ही फोन में सारे सेंसर देखने को मिल जाते हैं। चाहे फिर बात करूँ एक्सेलेरोमीटर, जायरोस्कोप, प्रॉक्सिमिटी कंपास, हर तरह के सेंसर हम लोग को दोनों ही फोन में देखने को मिल जाते हैं। वहीं पर गाइस अगर स्पेसिफिकली बात करूँ फिंगरप्रिंट स्कैनर की, तो M31 में हम लोग को बैक साइड में रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है। वहीं पर अगर बात करूँ m31s की, तो यहाँ पे हम लोग को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है। और यहाँ पर यार दोनों ही फोन की अनलॉकिंग स्पीड काफी ज्यादा तेज है। फिर बात करूँ अगर बैटरी की, तो यार यहाँ पर भी दोनों ही फोन में 6000 एम एच बैटरी का यूज़ किया गया है। यहाँ पर यार बैटरी को लेकर आपको दोनों ही फोन में किसी भी तरह का इश्यूज नहीं आने वाला। दोनों ही फोन में आप लोग को ऑलमोस्ट दो दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। अब गाइस फर्क यहाँ पे ये आता है कि samsung m31 में हम लोग को 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। वहीं पर जो m31s है वहाँ पर हम लोग को 25 वॉट तक की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है।
जो कि यार काफी लोगों के लिए डील ब्रेकर बन सकता है, क्योंकि भाई अगर आप लोग छह हज़ार एम एच जैसी बड़ी बैटरी को चार्ज कर रहे हो तो हर कोई यार यहाँ पे चाहेगा कि उसको अच्छी फास्ट चार्जिंग देखने को मिले। सो गाइस ये तो थी यार दोनों ही फोन की स्पेसिफिकेशन। अब आप लोग यार मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या सही में आप लोगों को कोई ऐसा मेजर डिफरेंस देखने को मिला जिसके लिए आप लोग तीन हज़ार पाँच सौ रुपये और एक्स्ट्रा पे करो। हाँ डेफिनेटली गाइस यहाँ पर जो डिजाइन के मामले में samsung m31s थोड़ा आगे निकल जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को पंच होल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। लेकिन यार ऐसा नहीं है, आज की डेट में भी काफी सारे यू नॉच वाले फोन देखने को मिलते हैं। So guys U design notch भी अभी तक आउट ऑफ ट्रेंड नहीं हुआ है। जितने भी यार आज की डेट में फोन हो ऑलमोस्ट सभी में हम लोग को यू नॉच देखने को मिल जाती है, यू नहीं तो वी नॉच हम लोग को सभी में देखने को मिल ही जाती है। अब यार मैंने वीडियो के शुरू में बोला था कि ये जो फोन है पच्चीस हज़ार तक के फोन को कंपीट कर रहा है, और वो मैंने इसलिए बोला क्योंकि यार samsung a51 अगर आप लोगों को पता है तो उस फोन की जो प्राइसिंग है वो अभी ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ हो रखी है, और उसमें भी यार सेम प्रोसेसर यूज किया गया exynos 9611। तो मतलब यार samsung के पंद्रह हज़ार के फोन से लेकर पच्चीस हज़ार तक सेम प्रोसेसर यहाँ पर यूज किया गया है। सो इसलिए गाइस यहाँ पर जो परफॉर्मेंस डिफरेंस है वो बिल्कुल खत्म हो जाता है। पच्चीस हज़ार के फोन में और सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये के फोन में दोनों में ही आप लोगों को सेम परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। सो गाइस अब अगर बात करूँ अपने पर्सनल ओपिनियन की, सो गाइस मुझे यहाँ पर बिल्कुल नहीं लगता कि आप लोगों को तीन हज़ार पाँच सौ रुपये और एक्स्ट्रा पे करना चाहिए m31s के लिए, क्योंकि दोनों ही फोन में परफॉर्मेंस डिफरेंस बिल्कुल सेम देखने को मिलता है। और बात करूँ अगर कैमरास की, तो दोनों ही फोन में हम लोग को बिल्कुल सिमिलर कैमरास देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर गाइस जो पिक्चर क्वालिटी निकल कर आती है वो दोनों ही फोन में काफी ज्यादा सिमिलर है। samsung ने गाइस m31s में थोड़ा बहुत डिजाइन चेंज कर दिया, साथ ही में यहाँ पर जो बैक का कलर है वहाँ पर ग्रेडियंट फिनिश ला दिया। देन गाइस यहाँ पर हम लोग को पंच होल डिस्प्ले प्रोवाइड कर दी, तो उनको लग रहा है कि उन्होंने फोन को कंप्लीटली बदल दिया, लेकिन यार ऐसा नहीं है। मैंने आप लोगों को बता दिया कि आज की डेट में दोनों ही फोन बिल्कुल सिमिलर परफॉर्म करते हैं और जो दोनों की प्राइसिंग है वहां पे हम लोग को गैप काफी ज्यादा देखने को मिलता है। अब गाइस सीधी सी बात, अगर आप लोगों को तीन हजार पाँच सौ रुपये और एक्स्ट्रा पे करने में कोई दिक्कत नहीं है तब मैं रिकमेंड करता हूं कि आप लोग m31s के साथ जा सकते हो, नहीं तो यार मेरी बात मानो m31 को खरीद लो और वहां पर बैंक ऑफर ये सब लगा लो ताकि आप लोग एडिशनल डिस्काउंट का भी फायदा उठा पाओ। सो गाइस आप लोग यार मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आज की डेट में अगर आपको कोई Non chinese phone खरीदना हो तो आप लोग बीस हज़ार के अंदर कौन सा फोन खरीदना पसंद करोगे। सो गाइस बस आज की वीडियो के लिए इतना यार, उम्मीद आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। यार वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और इस तरह की टेक वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को भी कर देना सब्सक्राइब। अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से एक और कमाल वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and see ya.